तो दोस्तों आ, एक सामाजिक मुद्दे पर चर्चा करने की कोशिश करते हैं। आ, मुद्दा यह है कि एक बड़ा इंटरेस्टिंग पीस ऑफ़ न्यूज़ था वो मैंने कुछ दिन पहले पढ़ा था। वो ये था कि जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ़ चाइना है उसने कोई मैंने सामाजिक जो चुनौतियाँ हैं उसको लेकर के कोई डॉक्यूमेंट बनाया था। और उसमें उन्होंने इस चीज़ को पॉइंट आउट किया था कि बढ़ते उपभोक्तावाद, यानी कि बढ़ते हुए कंज्यूमरिज्म के कारण जो purush varg है, उसके अंदर भी जो है वो लड़कियों वाले लक्षण जो हैं वो दिखने लगे हैं। इसका मतलब ये है कि चीन को पहले अपने आप को एक बाज़ार के रूप में प्रस्तुत करना था, ताकि वो विदेशी निवेश को और विदेशी कंपनियों को जो है अपने यहाँ आकर्षित कर सके। तो ये काम उसने किया, लेकिन बहुत लंबे समय तक वो काम करने से हुआ ये कि वो बाज़ार तो बन गया और बहुत आकर्षक बाज़ार बना ऐसा जहाँ पर कि कंपनियाँ जो है मनमाने तरीके से अपना काम कर सकती थी और कंपनियाँ आज भी जो है वो वहाँ छोड़ना नहीं चाहती हैं। जियोपॉलिटिकल चैलेंजेस जो हैं उसको देखते हुए भी जो है उनको मालूम है कि किसी और जगह पर जो है जवाबदेही ज़्यादा होगी और चीन में जवाबदेही कम है, इसलिए जो है वो अभी भी जो है वहीं पर ऑपरेट करना चाहती हैं। ये अलग बात है कि अब डीकपलिंग यानी कि बाकी दुनिया जो है वो अब चीन पर निर्भरता से हटना चाह रही है। खैर, मेरा मुद्दा वो नहीं है अभी। तो चीनी कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो जब जी जिनपिंग बने राष्ट्रपति तो आ, उनका अलग विजन था। उनका था कि भाई हमको जो है वो अपना पुराना जो कम्युनिस्ट पार्टी का ऑब्जेक्टिव है उसको पूरा करना है और अभी तक हमारे पास क्षमता नहीं थी, लेकिन अब क्षमता है। अभी जो है हमने बहुत सारी टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है पश्चिम से और हमारे यहाँ अपना एक इकोसिस्टम चल निकला है और हम हम पर बहुत ज़्यादा निर्भरता है दुनिया भर की और भारत जैसे देश, चाहे आसियान के दस देश जो हैं वो हमसे कई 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 सौ बिलियन डॉलर का जो है हमसे व्यापार करते हैं, तो वो निर्भरता जो है वो एकदम से कम नहीं होने वाली है। आने वाले कुछ साल में जो है ये कम होगी। तो इनको ये लग रहा था कि जो है अब हमको अपने जो कम्युनिस्ट पार्टी का ऑब्जेक्टिव है उनको पूरा करने के लिए हमको प्रयास करने चाहिए, ऐसा उनका कहना था। तो उसके बारे में जो है समीक्षा हुई कि भाई इसको कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए सेना की और उसकी जो है तैनाती और बढ़ा, बढ़ाना और सेना की ट्रेनिंग वगैरह जो है और सैनिकों की भर्ती वगैरह पर जो है ध्यान दिया गया। तो उसी समीक्षा के दौरान यह बात सामने आई कि जो है उपभोक्तावाद इतना ज़्यादा बढ़ गया है चीन में कि वहाँ पर भी जो है जो लड़के हैं वो भी जो है अब अपने शरीर पर बाल दिखना पसंद नहीं करते हैं, छाती के बाल हों, यहाँ के बाल हों, वहाँ के बाल हों, सब साफ करने में और हमेशा जो मतलब जो एक जो एक जो पश्चिमी में, पश्चिम में भी जो है रवैया है इस तरह का, है ना, वो सब चीज़ें जो है बढ़ गई हैं वहाँ पर भी, और इसको जो है टैकल करना ज़रूरी है है ना। अगर टैकल नहीं किया जाएगा तो फिर ये जो है समस्या बनी रहेगी और हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वो पूरा नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए जो भी कदम उठाने हैं वो उठा रहे हैं। लेकिन उस मुद्दे को यहाँ पर उठाने का मकसद, इस वीडियो में उठाने का मकसद ये है कि हमारे यहाँ भी उपभोक्तावाद जो है अब अब ऊपर जा रहा है और जो है कंपनियाँ जो है वो इसका प्रयास करेंगी। और दूसरी बात यह भी है कि कंपनियों में और भी कुछ ऐसे डेवलपमेंट हैं जो कई सारे कॉरपोरेशन हैं, यहाँ के लोकल हों चाहे बाहर के हों, वो विशेष रूप से जो है भर्ती अभियान जो है वो अलग अलग दर्जे के निकालती हैं, है ना, जिसमें पुरुष को छोड़ करके बाकी लोगों को जो है प्राथमिकता दी जाती है, पुरुषों को छोड़ करके बाकी लोगों को प्राथमिकता दी जा रही है। तो ये जो है कहीं ना कहीं ऐसे ऐसे ट्रेंड्स हैं जो कि आगे बढ़ने वाले हैं और इसलिए जो है purush varg को अपने हितों के चिंतन के लिए जो है अभी से जो है कुछ कुछ क्रियान्वयन क्रियान्वयन करना ज़रूरी है। इसके बारे में नज़र रखना, इसके बारे में समीक्षा करना, इसके बारे में जो है आगे बढ़ना ये आवश्यक है, क्योंकि आने वाले समय में जो है ये चुनौतियाँ बढ़ने वाली हैं। जैसे जैसे आर्थिक मजबूती होगी purush varg को छोड़ के बाकी समाजों की, तो जाहिर सी बात है कि फिर उनके हिसाब से कानून बनने लगेंगे, उनके पास लोग जाने लगेंगे, उनके पास उन, उन वो जो लॉबिंग करेंगे वही उस हिसाब से जो है चीज़ें होने लगेंगी। तो जो आइडियोलॉजी है उसको जो है देखना है और उसके बाद में जो एक एक जो प्राकृतिक पारिवारिक व्यवस्था है उसको बनाए रखने के लिए प्रयासरत सभी को रहना होगा, सभी को इस बारे में जागरूक रहना होगा, है ना। तभी जो है अपने आने वाली चुनौतियों से आप निपट पाएंगे और साथ में जो है सबको मिल करके जो है इन चुनौतियों के प्रति सजग सचेत रहने की ज़रूरत है। तो इसके बारे में जो है मेरा एक प्रस्ताव यह था कि हम लोग एक एक अभियान के रूप में शुरू करें। अभियान के रूप में ये शुरू करें कि जो purush varg है वो और और जो राष्ट्रवादी राष्ट्रवादी जो संगठन है वो इस बारे में पहल कर सकते हैं। जो purush varg है वो खाना बनाना जो है वो सीखे, है ना। और छोटी उम्र से जो है मैंने बारह साल के उम्र से जो है लड़कों को खाना बनाना जो है सीखने की बड़ी आवश्यकता है। इसके पीछे कारण क्या है, क्या उसके पीछे लॉजिक है, ये मैं वीडियो में नहीं बता रहा हूँ। ये मतलब जैसे हम इस अभियान को शुरू करेंगे तो जो है मतलब एक <clears throat> जो प्राकृतिक समाज है उसके उसके पुनर्जागरण, उसके पुनर्स्थापन के लिए जो है ये प्रयास के रूप में इसको मैं पहले कदम के रूप में देखता हूँ, है ना। और ये बहुत ज़रूरी है और मैं चाहूँगा कि आप लोग सब जो हैं न सिर्फ इसमें सहयोग करें बल्कि इसमें जो है इस इस बात को जो है जिसको अंग्रे, अंग्रेजी में कहते हैं वर्ड ऑफ माउथ, यानी कि जो है मतलब अपने संपर्क में जो लोग हैं उनको भी इसके बारे में आमंत्रित कीजिए और ये जो है एक अभियान के रूप में हम शुरू कर सकते हैं, किया ही जाना चाहिए, है ना। तो ये एक मतलब विषय था। मैंने बहुत कुछ नहीं भी कहा है और जो नहीं कहा है वो मैं समझता हूँ कि जो लोग समझदार होंगे, जो लोग सामाजिक सामाजिक मतलब जो डेवलपमेंट्स होते हैं, जो भी चल रहा है उसके बारे में नज़र रखते होंगे, वो समझेंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और मेरा उद्देश्य क्या है। आने वाली चुनौतियों को या पश्चिमी जगत को भी देख लीजिए, वहाँ पर जो है आदमी लोग किस तरह की चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। तो उसको देखते हुए जो है ये सब चीज़ें अभी से अभी से जो है तत्पर सजग रहना जो है वो अच्छा रहेगा। और उसके लिए जो है पहला कदम मेरे हिसाब से यही होगा कि सभी पुरुष जो हैं वो यथासंभव कोशिश करें कि वो खाना बनाना जो है वो सीखें, भोजन के बारे में जो है वो आत्मनिर्भर हों पहले, है ना, पहले भोजन बनाना सीखें। और जो है इसके बारे में कुछ प्रोग्राम्स जो हैं मैं शुरू करने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं चाहूँगा कि आप लोग साथ दें। हम लोग नियमित तौर से कहीं बैठक करने का भी विचार करेंगे और वहाँ पर बैठक करके और इस बारे में हम आगे जो है अपने क्रियान्वयन करने के बारे में सोचते हैं। धन्यवाद।